अभी तगा इतिहास कहता है देश की आज़ादी के बाद कोई-भी मेडिया में जो है दलित आदिवारसी जो है एडिटर या एडिटोरियल पोस्ट पर नहीं रहा, decision-making पर नहीं रहा, वो चाहे किसी भी जाती की हो, किसी भी धर्म की हो लेकिन जब वो दलित या उप्रेस कम्यूंटी से महिला होती है तो वो उस पाइदार भी खड़ी होती है जहां पर किसी की नजर भी नहीं जाती क्या वज़े है कौन से फिल्टर लगा हुआ है कि वहां तक दलित आदिवासी पहुंच ही नहीं पाते हैं बढ़े लोग बहुत सारी दलित वी दोश्यों पर बात करते हैं लेकिन क्या होता है जो जिस रिपोर्ट को पूरी दुनिया पढ रही है उस रिपोर्ट में मुक नायक को भी शामिल किया गया बाबासाइब में मुक नायक के शिरूवात निज़र बीस में की ती और उस समय का जो मेणिस्ट्री मीडिया था या उसमय का जो मीडिया था क्योंकि प्रिंट मीडिया उसमय था और उसमय का कुद्धों पर बात नहीं करना जाता था जो असल में उनका दुख था और प्रेस कम्यूटी को इग्नॉर कर रहा था क्योंकि उस समय भी जो वो वीडिया में लोग बैठे थे वो भी एकी तरह की लोग थे एकी तरह की जाती के लोग थे और वही कह सकते हैं कि वही शोशन भी कर रहे थे और वही मरहं भी बन रहे थे वही संब रिपोर्ट कर रहे थे तो बाबासाहिप को उस समय जो है इसकी बहुत कमी खली कि हमारे लोगों की हमारे मुद्धों पर तो बात ही नहीं होती और उन्होंने इस तरह से जैनलिसम की शुरुआ करी मुटनायक जली और 1920 मौ दिनों तक नहीं चल पाया, लेकिन अभी सौसाल से जादा हो चुके हैं, और अभी का जो मीडिया है, उसके हालाग भी बिल्कुल वैसे के वैसे ही हैं, अभी का जो हम लोग मीडिया कह सकते हैं, मुखेधारा की जो मीडिया है, मेलिस्टीम मीडिया जो है, उसमें भी एकी तर प्रिवलेज को खत्रा ना हो, उसका प्रिवलेज जो है उसको नुकसान न पहुचे और बास भी हो जाए क्योंकि एकदम से इग्णॉर करना के लिए बड़ा मुश्किल है कि इतने बड़े समाज को एकदम से इग्णॉर करते। लेकिन ना तो उनके लिए नौकरी है ना है decision making पर उनको रखा जाता है अभी तक का इतिहास कहता है देश की आजादी के बाद कोई भी ministry media में जो है दलित आदिवार्सी जो है editor या editorial post पर नहीं रहा decision making post पर नहीं रहा तो यही सबसे बड़ी यही दिखाता है कि media किस तरह से कास्ट पर believe करता है किस तरह से कास्ट matter करता है कितना बड़ा कास्टिस है हम लग भी ministry media में काम कर चुके हैं और वहाँ पर practice अपने उपर छेली है कि किस तरह से कास्टिसम होता है मीडिया में किस तरह से newsroom में कौनसी story जानी है कौनसी नहीं जानी है किस angle से होनी चाहिए वह सारी बाती होती है उसमें तो जब इस तरह की चीजे होती है तो एक alternative media आया और alternative media नहीं शुरुआत की और alternative media में भी अगर हम लोग देखे तो थोड़ी सी वहाँ पर भी कमी लगती है कि कोई भी आज तक जो है दलीत आदिवासी वहाँ पर भी editor post पर नहीं कहुँचा है मैं कई सारे जो इस तरह की चर्चाओं में जाती हूं वहाँ पर भी इस तरह के सवाल खड़े करती हूं कि alternative media भी आया मुखित अरिक से लड़ने के लिए लेकिन वहाँ पर भी इस तरह की कमी दिखाई देती है कि वहाँ पर भी डिशीजन में डुलिय सब्साजीजंबासी में को यंपारम पर बोधality वहाँ आज मेरा हुँा कि करकी कि अगर आप मौकान नहीं देंगे तो हम अपना माईक खड़ा करेंगे, आपके माईक हमें जरूरत नहीं है, और माईक जो है, एक ही तरह की लोगों के पास जाता है, आज दूर दे हाथ, गाहों दे हातों में जो बैठे हैं लोग, उनके पास माईक आज भी नहीं पहुंच पा तो मैं बैतर बता सकती हूँ कि मुझे कितना दर्द हो रहा है कोई यार क्यों पता है कि मीना पोटवाल पो दर्ध हो रहा हो और कितना दर्ध हो रहा हूँ इसी कि हम लोगों ने अपना माइक शुरू किया 2021 में मुटनाय की शुरुआत की उसी सब को जहते हुए और एक कमी थोड़ा सा ये भी रहा कि बहुजन मीडिया में भी मैंने कुछ दिन काम किया मुझे महाँ पर थोड़ा सा ये लगा कि वहाँ पर महिलाओं की कमी है क्यों जो है उपरेस्ट कमीनिटी की महिलाएं आज भी आगे नहीं आपा रहे हैं क्यों पत्रिकारते जैसे शेत में नहीं आपा रहे हैं तो मुझे लगा कि खुद का भी अपने एक मीडिया शुरू करना चाहिए क्योंकि महिलाओं को आगे आना बहुत जरूरी हो चाहे बाबा साहिब हो चाहे पेरियार हो वो हमेशा महिलाओं को आगे रखते थे और हमेशा चाहते थे कि महिलाओं इस समाज को लीड करें क्योंकि महिलाएं जिस तरह से लीड कर सकती हैं समाज को इस तरह से कोई भी लीड नहीं कर पाएगा वो जिस तरह से जहेरती हैं महिलाएं अपने आप में उप्रेस्ट हैं वो चाहिए किसी भी जाती की हो किसी भी धर्म की हो लेकिन जब वो दलित या उप्रेस कमिंटी से महिला होती है तो वो उस पाइदार पे खड़ी होती है जहां पर किसी की नजर भी नहीं जाती है जिसका जो है दुख है वो कोई समझ भी नहीं पता किस तरह का कास्टिस्म उसके साथ होता है तो वो साली चीजें देखते हुए हम लोगोंने मुखनायक की शुरुआख की 31 जनवरी 2021 को और इसी दिन 31 जनवरी को भी बाबा साहिब ने भी शुरुआख की थी और आज मुखनायक को दो साल से थोड़ा से जादा समय हो गया है मुखनायक ने अपनी उपलब्धी जो है देश नहीं बलकि विदेशों में भी हासल की है लोग उसको जान रहे हैं मुखनायक के काम को जान रहे हैं और मुखनायक हम जिस तरह की खबरे उठाते हैं सोशल इशू के उपर उठाते हैं अभी तक जो समाज में हकीकत बनी हुई है दलिता दिवासियों के, कई सारे मीडिया आई, कई सारे सरकारे आई, लेकिन उनकी हालात नहीं बदले. तो हम तक सोशल इशू पर जाड़ा काम करते हैं, सोशल इशू उठाते हैं और मुखनाय इतने ऐसी कई खबरे की हैं, जिससे की वहाँ की सच्चाई बदल गए. मदिर प्रदेश का एक उधारण देने चाहूंगी, 40 करोड का एक बजट पास होना था, जो दलितों के लिए था, दलित फाइनेशिन कर्परेशन के लिए था वो, और वो पास ही नहीं हो रहा था. मुखनाय की खबर हुई और उसके बाद 38 करोड का बजट पास हो गया. कि घर घर बिजली पहुंच चुकी है, लेकिन वहां उस गाओं में अभी तक बिजली ही नहीं देखी थी, वहां पर खंबे भी नहीं थे बिजली के. तो इस तरह के भी थे हम लोगों ने जब खबर की तीन महीने के अंदर वहां से खबर आगे कि सरकार की तरफ से नोटिस जारी हुआ कि तीन महीने के अंदर उस गाओं में बिजली पहुंचा दी चाहे थी. और ऐसी ही राजिस्थाने बहुत सारी खबरे हुए, आप लोगों ने देखा हुआ कि इस तरह से एक दलिक बच्ची के बच्चे ने जब पानी का मठगच हुआ, उसका जो टीचर था उसने, उसको किस तरह से मारा, उसको इतना पीटा कि उसकी मौत हो गई. इस तरह कि हम लोगों खबरे कोशिश करते हैं, वो दिखाए हात्रस का मामला हम लोगों ने उठाया, नांगल कैंट का मामला आप लोगों ने देखा होगा, नौरवाल की बच्ची के साथ रेप होता है, और दिल्ली में बैठा मीडिया, तमाह मीडिया वहां तक नहीं के लिए दूर हो गया, वहां पर मुखनायक पहले दिल से बना रहा और उसमें उस खबर को इस तरह से दिखाया कि ना ही वो देश में बल्कि विदेशों में भी उस मामली की चर्चा हुई, यह मामले हम लोग इस तरह से उठाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं क कि उसमें बदलावाएं, सरकारों में नहीं, हम लोग कोशिश करते हैं कि वो बदलावाएं जो लॉंग तरम के लिए काम करें, क्योंकि एक बार किसी के पास पीने का पानी पहुँच गया, तो पीने का पानी वापर नहीं जाएगा, बल्या कि जिस गाहों में बिजली काम करें, हम लोग काम के लिए सोशल इशू पर काम करें, जो दूसरा मीडिया काम नहीं करें, जो दूसरा मीडिया आपको नहीं दिखाएगा, ओक्स्वेम की रिपोर्ट कहती है, 2006 में एक रिसर्च आया था, कि दलीत आदिवासी में इस्टी मेडिया में हैं नहीं, चाहे कोई भी दलीत आदिवासी decision making में क्यों नहीं पहुचा, क्या बज़े है, कौन सा ऐसे filter लगा हुआ है, कि वहां तक दलीत आदिवासी पहुच ही नहीं पाते हैं, बड़े बड़े लोग, बहुत सारी दलीत दोश्यों में बात करते हैं, लेकिन क्या होता है, क्यों वो ऐसे filter लगा के रखते हैं कि उनके साथ में लोग काम नहीं कर पाते हैं, काम करते हैं, चोटी कोस्ट पर करते हैं, वो भी चुप रहे कर, मैं खूद रही हूँ, वहां पर हम लोग अपने मन की बोल गहीं सकते हैं, सुमित रहे हैं, सुमित में स्टी मेडिया में काम कर चुके हैं, वो आपको बताएंगे किस तरह से वहाँ पर कास्टिजम होता है और किस तरह से लोग बात करते हैं दरीतों पर किस तरह से बात करते हैं कि उनको कहां रहना चाहिए कभी भी वह आपको decision making का decision making पर नहीं रखेंगे इस तरह की चीज़े होती है तो लंबे समय तक research कहता है कि कोई भी अभी तक नहीं पहुंचा 2022 में Oxfair ने फिर से एक research किया इसी पर कि कौन कौन अभी भी जो है मीडिया में कौन ministry मीडिया में है और कौन कहां पर कौन से लोग है Oxfair की report में मुखनायक को भी शामिल किया बड़े-बड़े मीडिया के साथ तो मेरे लिए तो यह भी उपलब्दी थी कि Oxfair जो जिस report को पूरी दुनिया पढ़ रही है उस report में मुखनायक को भी शामिल किया गया और पहली बार आजादी के पहली बार 75 सार बार आजादी का हम अम्रित मौसर मुना रहे हैं पहली बार ऐसा देखा गया कि कोई मीडिया डायवसिटी जिसने maintain किया है वो मुखनायक रहा हमारे साथ सभी तरह के लोग हैं चोटी सी टीम है 17 लोगों की टीम है हमारी लेकिन हमारे साथ सभी तरह के लोग हैं जिसमें दलिद भी है आदिवासी भी है मुस्लीम भी है पश्मान्दा मुस्लीम भी है क्यूर कम्यूटी के भी है यहां तक हम लोग ने सवर्णों को भी जगय दिया क्योंकि जिसके जिस तनी भागेदार उसके इतनी हिस्सेदार तो होनी ही चाहिए हम इसमें विश्वास नहीं करते कि हम लोग किसी के साथ जाती के अधार पर या लिंक के अधार पर कास्टिजम करें हम लोग कोशिश करते हैं कि जेंडर और कास्ट पर हम लोग फोकस करें ताकि जिस तरह का इशू आए उन लोगों से हम लोग बात कर सकें उस मुद्धे पर हम लोग उनसे समझ सके कहीं हमें कभी तो नहीं रह रहें क्योंकि मैं महीला हूं हो सकता है मैं सब तरह की इशू नहीं समझ सकते हूं मैं जिस community से हो सकता है मैं वो समझू या और भी अगर उस लोग के होंगे तो वो जादा पता सकेंगे कि कौन सा विचार कहां पर रखना चाहिए जैसे अभी एक story पर discussion चल रहा था तो मैं अपने managing editor और अपने English cake editor हो उनसे बात कर रही थी कि हम लोगों को इसमें किस तरह की भाषा के इस्तमाल करना चाहिए किस तरह की तो इसे क्या है मिली जूडी चीजी इसमें आ जाती है और आज time खतम हो रहा है तो मुझे जल्दी से sum up करना है तो महिलाओं की इस दित और भी खराब है इस देश में महिलाओं जिस तरह से पैट्रियार की झेल रहे हैं जिस तरह से कास्टिजम झेल रहे हैं कास्टिजम तो हम तब झेलते हैं जब क्या कहते हैं हम समाज को समझ पाते हैं समाज में बहान लिगते हैं लेकिन पैट्रियार की हम बग बच्पन से झेलते हैं आज मुखनाय की प्लब्थी में बस खतम करना चाहूंगी मुखनाय का आज वहाँ पहुँच चुका है अभी हाली में पिछले हप्तिली न्यूयोक टाइंड ने प्रोफाइल किया है पूरा उसके बारे में लिखा है इसके साथ ही खालिस टाइम जो UAE का सबसे बड़ा और सबसे पूराना अख़बार है उन लोग ने प्रोफाइल किया है अभी दो दिन पहले ही अरब नीज ने किया है इस तरह से मुखनाय की पहचान जो है देश और विदेशों में भी पहुँच रही है और लेकिन इसके बाद भी महीला हूँ तो मैं क्योंकि महीला पे जादा फोकस इसलिए कर रहे हैं कि ट्रोलिंग में हम लोगों को जेलनी पड़ते हैं इतना करने के बाद भी ट्रोलर जो है ट्रोलिंग बहुत करते हैं जिसमें रेप की और बहुत सारी गालियां देते हैं क्योंकि सारी गालियां दलीतों और महिलाओं पर बनती है और मैं तो उन दोनों में फिट होती है तो बहुत आसान है हम लोगों को गालियां देना बहुत बुरी बुरी गाली देते हैं, तो बहुत बुरा इसमें लगता है क्योंकि इसमें आसान है, लेकिन फिर भी हम लोग छुकेंगे नहीं, काम करते रहेंगे, अभी तो यह शुरुवात है, बहुत रंभी पारी हासिल करने हैं, लगाता लड़ते रहेंगे, थैंक यू. झाले थासनों भी हम लहेंगे, लोग शुरा और संटिर में लेकिख झाले हैं, जिए जासने हैं, बहुत र meioर ज conta क्योंकि बहुत भी हम लगता हैं, ए⁉सजा हैं, आसने च्पका चार्णी जे काम क्योंको जारा कigersमें शů, हैं वहुत रहेंगे, भी हीवता हैं, जासरी झाल